Hello everyone, this is SHANKAR BEDIYA और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल MECHANICAL BEDIYA में। आज हम लेकर आए हैं एक नया चैप्टर जिसका नाम है साइकोमेट्री और यह है रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का एक chapter. Refrigeration and air conditioning आपका सब्जेक्ट है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। इसमें एक इम्पोर्टेंट चैप्टर आता है साइकोमेट्री। इस चैप्टर का यह PART-1 वीडियो है। इस टॉपिक में हम लोग कवर करेंगे साइकोमेट्री का डेफिनेशन, इससे रिलेटेड टॉपिक जैसे dry air, moist air, saturated air, degree of saturation, humidity जिसको स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी या फिर ह्यूमिडिटी रेशियो बोलते हैं। इसके अलावा इसमें हम लोग जानेंगे absolute humidity, relative humidity, dry bulb temperature, wet bulb temperature, wet bulb depression, dew point depression and dew point temperature. ये सभी टॉपिक आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ये जो चैप्टर है काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये आपका जेयूटी डिप्लोमा मिक्स बहुत सारे टॉपिक को कवर करता है। साथ ही ये इम्पोर्टेंट है एसएससी जेई के लिए, जेएसएससी जेई के लिए, इसके अलावा गेट, ईएससी और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो ये PART-1 है, इससे रिलेटेड हम लोग वीडियो बनाते रहेंगे। तो आज हम लोग PART-1 देखते हैं। जेयूटी सिलेबस की बात करते हैं तो साइकोमेट्री से रिलेटेड ये सारा टॉपिक आपको जेयूटी सिलेबस में पढ़ना है। डेफिनेशन हो गया, air properties of air, Dalton's law of partial pressure, इसके अलावा साइकोमेट्रिक चार्ट, इसके अंतर्गत psychrometric process, bypass factor, ADP, concept of SHF, RSH, ERSH और जीएसएचएफ। इसमें आपको साइकोमेट्रिक चार्ट से रिलेटेड न्यूमेरिकल को भी देखना है और इसके अलावा adiabatic mixing of air stream जो साइकोमेट्रिक प्रोसेस का एक टॉपिक है वो भी पढ़ना है। साथ में लास्ट जो टॉपिक है उसमें आपको एयर कंडीशनिंग में यूज होने वाला ह्यूमिडिफायर, डीह्यूमिडिफायर, फिल्टर, हीटिंग और कूलिंग कॉइल्स के बारे में पढ़ना है। इसी तरह ये पूरे जेयूटी सिलेबस में ये सारा चैप्टर आपको पढ़ना है। तो आज हम लोग चैप्टर नंबर 10 यानी साइकोमेट्री के बारे में पढ़ेंगे, जो आपका यूनिट 5 है जेयूटी सिलेबस का। आरआरबी जेई की बात करते हैं तो इसमें आपका टॉपिक कवर होता है air compressor and their cycle, refrigeration, principles of refrigerant plant, यानी आरएसी से रिलेटेड बस यही दो टॉपिक है आपको पढ़ना है। इसके अलावा एसएससी जेई और जेएसएससी जेई दोनों का कंबाइंड सेम सिलेबस होता है। इसमें आपको air compressor, their cycle, refrigeration cycle, ये सभी आरएसी से रिलेटेड टॉपिक्स आपको पढ़ना है। ठीक है, ईएससी उसी तरह ईएससी का सिलेबस है, उसी तरह यह गेट का सिलेबस है जिसमें आपको आरएसी से रिलेटेड ये refrigeration and air conditioning, vapour and gas refrigeration and heat pump, ये सभी पढ़ना है। और ईएससी से है तो इसमें आपका इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन में भी आपको साइकोमेट्री प्रॉपर्टी जो प्रोसेस देखने को मिलता है, तो ये चैप्टर आपका ईएससी के लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं साइकोमेट्रिक से स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। साइकोमेट्री, साइकोमेट्री का मतलब होता है कि मॉइस्ट एयर का स्टडी। जब हम मॉइस्ट एयर का स्टडी करते हैं तो उस स्टडी को हम लोग साइकोमेट्री का नाम देते हैं। अब आती है मॉइस्ट एयर। मॉइस्ट एयर का मतलब क्या हुआ, तो मॉइस्ट एयर में हम लोग, मॉइस्ट एयर में हम लोग ड्राई एयर और वाटर वेपर, वाटर वेपर यदि आ गया तो उसको हम लोग ह्यूमिडिटी भी बोल सकते हैं। तो वाटर वेपर और ड्राई एयर का जब मिक्सचर हो जाएगा तो उसे हम लोग मॉइस्ट एयर का नाम दे सकते हैं। यानी मॉइस्ट एयर में आपका क्या क्या कंटेंट होगा, तो ड्राई एयर और वाटर वेपर, ये ड्राई एयर और वाटर वेपर का मिक्सचर है तो उसे हम मॉइस्ट एयर कहेंगे और इसका स्टडी को क्या बोलेंगे, साइकोमेट्री बोलेंगे। तो ड्राई एयर का बिहेवियर और वाटर वेपर का मिक्सचर, मतलब ड्राई एयर और वाटर वेपर का जो मिक्सचर है उसके बिहेवियर का स्टडी करें तो भी क्या कहलाएगा, साइकोमेट्री कहलाएगा। तो इस अर्थ का अपना एटमॉस्फेयर है और इस एटमॉस्फेयर में बहुत सारे गैसेस हैं और इसका मिक्सचर है। तो इस एटमॉस्फेयर में आपका N two, O two, C O two, argon etcetera, ये सारे गैसेस मिलते हैं, पाए जाते हैं। तो इसमें ड्राई एयर में ये सारा गैसेस इंक्लूड होगा। तो साइकोमेट्री क्या है, एक तरह का ड्राई एयर और वाटर वेपर का मिक्सचर के स्टडी को हम लोग साइकोमेट्री कहते हैं। तो बहुत सारा टर्म है इसमें साइकोमेट्री से रिलेटेड, जैसे फर्स्ट टर्म ही है आपका ड्राई एयर। तो ड्राई एयर से क्या मतलब है, तो सबसे पहले जानते हैं यदि प्योर ड्राई एयर है तो उसको उसमें क्या होता है और ड्राई एयर में क्या होता है। तो प्योर ड्राई एयर है जिसमें वाटर वेपर कंटेंट नहीं होता, यानी यह बहुत सारा गैसों का मिक्सचर है जिसमें वाटर वेपर नहीं है। तो प्योर ड्राई एयर में ये N two, O two, C O two, H two, N E, H E, argon etcetera जो है ये सभी गैसेस जो है प्योर ड्राई एयर में होता है, पाया जाता है। तो जो भी आपका ड्राई एयर है उसका मॉलिक्यूलर मास हम लोग क्या टेक करते हैं, 28.966 ग्राम पर मोल, यानी एक मोल में, एक मोल में 28.66 ग्राम ड्राई एयर पाया जाता है। तो ये आपका ड्राई एयर का मॉलिक्यूलर मास हुआ। तो जो एयर हुआ, जो एयर है उसका गैस कांस्टेंट क्या होगा, जो एयर होगा उसका गैस कांस्टेंट क्या होगा। तो उसका जो गैस कांस्टेंट है, हम लोग गैस कांस्टेंट कैसे निकालते हैं, तो एक होता है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट और दूसरा होता है आपका गैस कांस्टेंट। जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है उसका वैल्यू क्या होगा, फिक्स होगा। और गैस कांस्टेंट में यदि किसी भी पार्टिकुलर गैस का कांस्टेंट निकालें तो वो आपका गैस कांस्टेंट कहलाता है। तो यदि हम लोग बात करते हैं एयर के गैस कांस्टेंट की, तो जो आपका यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है उसका वैल्यू क्या होता है, उसको हम लोग are not से डिनोट करते हैं। H is equal to eight three one four point three newton metre, newton metre per mole, per mole per kelvin, per mole per kelvin. ये आपका क्या है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट का वैल्यू है। और आर से डिनोट करते हैं गैस कांस्टेंट को। गैस कांस्टेंट को कैसे डिनोट करते हैं, आर से, आर से। तो यदि हम लोग एयर का निकाले गैस कांस्टेंट, तो एयर का गैस कांस्टेंट हो जाएगा R A is equal to R naught divided by M. और यहाँ पर एम क्या है, तो यही है मॉलिक्यूलर मास। तो जब आप are not जो कि यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है जिसका वैल्यू कांस्टेंट होता है, सभी के लिए कांस्टेंट होगा, तो eight three one four point three divided by, और मॉलिक्यूलर मास कितना है एयर का, twenty eight point nine six six. जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो पाएँगे two eight seven, two eight seven joule per KG per kelvin, per KG per kelvin. तो गैस कांस्टेंट ऑफ एयर का वैल्यू 287 जूल पर केजी पर केल्विन होता है। यदि हम लोग इसको किलो जूल के रूप में एक्सप्रेस करें तो क्या हो जाएगा, R A is equal to zero point two eight seven kilo joule per K G per kelvin. ये आपका एयर का गैस कांस्टेंट का वैल्यू है। तो ये सारे वैल्यूज इसमें आपका इम्पोर्टेंट है साइकोमेट्री के टर्म में। तो नेक्स्ट जो टर्म है वो आपको पढ़ना है। अब जो है वाटर वेपर का हम लोग को स्टडी करना है, तो इसका वाटर वेपर का हम लोग का मॉलिक्यूलर मास कितना टेक करना है, 18.016, 18.016 ग्राम पर मोल। ये है वाटर वेपर का। और ड्राई एयर का भी मैंने कितना बताया, 28.966, ये ड्राई एयर के लिए है। ये ड्राई एयर का मॉलिक्यूलर मास और ये किसका है, वाटर वेपर का, वाटर वेपर का मॉलिक्यूलर मास, वाटर वेपर का मॉलिक्यूलर मास। तो उसी तरह वाटर वेपर का गैस कांस्टेंट क्या हो जाएगा, तो उसी तरह हम लोग 8314.3 को डिवाइड कर देंगे किससे, 18.016 से, तो हम लोग को मिलेगा ये वाला वैल्यू 0.461, 0.461 किलो जूल पर केजी पर केल्विन। ये यानी वाटर वेपर का जो गैस कांस्टेंट होगा वो होगा 0.41 किलो जूल पर केजी। अब ड्राई एयर का डेंसिटी क्या होता है, ड्राई एयर का डेंसिटी 1 मीटर क्यूब में कितना केजी पाया जाएगा ड्राई एयर, तो 1 मीटर क्यूब में 1.296 केजी ड्राई एयर पाया जाएगा। किसमें, 1 मीटर क्यूब के स्पेस में के जगह पर 1.293 केजी ड्राई एयर पाया जाएगा। कंडीशन क्या है कि प्रेशर कितना होना चाहिए, 1.030135 बार, और टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 0.0 डिग्री सेल्सियस यानी 273 केल्विन। इतने प्रेशर और टेम्परेचर पर 1 मीटर क्यूब पर ड्राई एयर कितना मौजूद होता है, 1.293 केजी। यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि प्योर ड्राई एयर आपका एग्जिस्ट नेचर में नहीं करता है, यानी जो भी ड्राई एयर होगा उसमें कुछ ना कुछ वाटर वेपर मौजूद होगा ही, इसलिए प्योर ड्राई एयर जो है नेचर में एग्जिस्ट नहीं करता है। तो जब भी हम लोग ड्राई एयर की बात करेंगे तो क्या समझा जाएगा कि इसमें वाटर वेपर मौजूद है, वाटर वेपर मौजूद है। Dry air means water vapour मौजूद है। अब हम लोग बात करते हैं मॉइस्ट एयर। मॉइस्ट एयर क्या होगा? तो ड्राई एयर और वाटर वेपर जो मिक्सचर होगा ड्राई एयर और वाटर वेपर का, उसे हम लोग मॉइस्ट एयर भी कहते हैं, मॉइस्ट एयर भी कह सकते हैं। नेक्स्ट जो टर्म है वो है सैचुरेशन एयर। सैचुरेशन एयर या सैचुरेटेड एयर, एयर का सैचुरेशन। एयर का सैचुरेशन मीन्स यह मिक्सचर है किसका किसका, ड्राई एयर और वाटर वेपर का, ड्राई एयर और वाटर वेपर का। यदि वाटर वेपर में इसमें कोई एयर है, वाटर वेपर है, maximum amount of water vapour है एयर में, तो यह क्या कहलाएगा कि सैचुरेटेड एयर, सैचुरेटेड एयर। तब जो एयर है वह maximum amount of water vapour में मौजूद है। एयर जो है maximum amount of water vapour में मौजूद है, तो वैसे मिश्रण को, वैसे मिक्सचर को सैचुरेटेड एयर कहेंगे, वैसे मिक्सचर को सैचुरेटेड एयर कहेंगे। नेक्स्ट जो टर्म आता है वो आपका है डिग्री ऑफ सैचुरेशन। क्या टर्म है? Degree of saturation. बेहद इंपॉर्टेंट ये सारे टर्म हैं जो आपके साइकोमेट्रिक चैप्टर से रिलेटेड हैं। ये सारा एक डेफिनेशन टर्म है जो बहुत सारे एग्जाम में डायरेक्टली पूछ ले जाते हैं डिफाइंड करने के लिए, ठीक है। तो डिग्री ऑफ सैचुरेशन क्या है? तो यह एक रेशियो है, यह एक रेशियो है। किसका रेशियो है? तो दो टर्म होगा रेशियो में। तो पहला जो ऊपर वाला टर्म है वह क्या है कि ड्राई एयर में, ड्राई एयर के यूनिट मास में वाटर वेपर का कितना एक्चुअल मास प्रेजेंट है, वाटर वेपर का कितना एक्चुअल मास प्रेजेंट है। ड्राई एयर के यूनिट मास में, ड्राई एयर का यूनिट मास में वाटर वेपर का एक्चुअल मास कितना प्रेजेंट है, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय कह सकते हैं कि ड्राई एयर के उसी यूनिट मास में total mass of water vapour कितना है, total mass of water vapour कितना है। ये दोनों का रेशियो क्या कहलाता है? डिग्री ऑफ सैचुरेशन कहलाता है। दूसरे टर्म में कह सकते हैं कि ह्यूमिडिटी रेशियो या ह्यूमिडिटी, तो ह्यूमिडिटी Humidity, humidity of moist air, of moist air, humidity of moist air divided by, divided by humidity of, humidity of, humidity of saturated moist air, humidity of saturated, saturated moist air, saturated moist air में, में कितना ह्यूमिडिटी है और मॉइस्ट एयर में कितना ह्यूमिडिटी है, तो ये रेशियो क्या कहलाता है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन कहलाता है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन कहलाता है। नेक्स्ट जो टर्म है वो आपका ह्यूमिडिटी या फिर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी या ह्यूमिडिटी रेशियो। देखिए यहाँ एक टर्म आया ह्यूमिडिटी, तो यह ह्यूमिडिटी क्या है, तो एक केजी ड्राई एयर में, एक केजी ड्राई एयर में, एक केजी ड्राई एयर में, एक केजी का ड्राई एयर है, एक केजी का ड्राई एयर है और इसमें वाटर वेपर कितना प्रेजेंट है, इसमें वाटर वेपर कितना प्रेजेंट है, वाटर वेपर कितना प्रेजेंट है, तो एक केजी ऑफ ड्राई एयर में जितना वाटर वेपर प्रेजेंट होगा वह कहलाएगा ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी इसको हम लोग ग्राम पर केजी ऑफ ड्राई एयर से एक्सप्रेस करते हैं। इसको हम लोग ग्राम केजी, ग्राम पर केजी ऑफ ड्राई एयर से एक्सप्रेस करते हैं। नेक्स्ट जो टर्म है वो क्या है आपका, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। अब जो है यहाँ पर एक केजी ऑफ ड्राई एयर था, अब हम लोग 1 metre cube of dry air में, 1 metre cube of dry air में वाटर वेपर कितना मौजूद है उसको हम लोग बोलेंगे एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, absolute humidity. Absolute humidity expression क्या हो जाएगा, ग्राम पर metre cube of dry air, gram पर metre cube of dry air या फिर grains per cubic metre of dry air, per cubic metre of dry air. ये आपका हो गया एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी यानी 1 metre cube of dry air में कितना वाटर वेपर है, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। और एक केजी ऑफ ड्राई एयर में कितना ग्राम वाटर वेपर है वो क्या कहलाएगा, ह्यूमिडिटी कहलाएगा। ह्यूमिडिटी बोलिए या फिर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बोलिए या फिर ह्यूमिडिटी रेशियो बोलिए, सेम ही है। ह्यूमिडिटी बोले या फिर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बोले या फिर ह्यूमिडिटी रेशियो बोले। नेक्स्ट जो टर्म है वो आपका है relative humidity. Relative humidity, relative humidity क्या कहलाएगा, तो मॉइस्ट एयर के गिवन वॉल्यूम में, जो मॉइस्ट एयर है गिवन वॉल्यूम में कितना वाटर वेपर मौजूद है, कितना वाटर वेपर मौजूद है, और उसी मॉइस्ट एयर में मतलब सैचुरेटेड एयर में, in same volume of saturated air, saturated यहाँ सैचुरेटेड एयर, यहाँ पर मॉइस्ट एयर, तो सैचुरेटेड एयर में सेम वॉल्यूम पर कितना वाटर वेपर मौजूद है, इसको हम लोग नीचे रखेंगे। तो इस रेशियो को हम लोग क्या बोलेंगे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या है, यह एक रेशियो है किसका किसका, तो मॉइस्ट एयर के गिवन वॉल्यूम में कितना actual mass of water vapour है, उसके बाद डिवाइडेड बाय टू the क्या हो जाएगा, सैचुरेटेड एयर के सेम वॉल्यूम में वाटर वेपर कितना मौजूद है, वाटर वेपर कितना मौजूद है, ये दोनों टर्म का रेशियो क्या कहलाएगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहलाएगा। इस दोनों टर्म का रेशियो क्या कहलाएगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहलाएगा। तो ह्यूमिडिटी क्या था, ह्यूमिडिटी था, ह्यूमिडिटी था क्या, एक मीटर एक केजी ऑफ ड्राई एयर में, एक केजी ऑफ ड्राई एयर में कितना, कितना वाटर वेपर है, कितना वाटर वेपर है, ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी हुआ। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या हो गया कि मॉइस्ट एयर के गिवन वॉल्यूम में कितना वाटर वेपर मौजूद है डिवाइडेड बाय सैचुरेटेड एयर के कि भी सेम वॉल्यूम में कितना वाटर वेपर है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहेंगे। क्या कहेंगे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहेंगे। नेक्स्ट जो टर्म है वो है dry bulb temperature, dry bulb temperature. तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या होगा, तो थर्मोमीटर के द्वारा रिकॉर्डेड एयर का टेम्परेचर को ड्राई बल्ब टेम्परेचर कब कहेंगे, जब एयर में मौजूद मॉइस्चर का उस थर्मोमीटर को कोई इफेक्ट ना करे, तो वैसे में जो रीडिंग मिलेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, dry bulb temperature. Dry bulb temperature मतलब इस बल्ब में थर्मोमीटर का जो बल्ब होगा उसमें कोई मॉइस्चर का टेम्परेचर, जो प्रेजेंट एयर है, एयर के मॉइस्चर का टेम्परेचर को कंसीडर नहीं कर रहा। जो थर्मोमीटर के द्वारा रिकॉर्डेड टेम्परेचर, थर्मोमीटर के द्वारा रिकॉर्डेड टेम्परेचर को ड्राई बल्ब टेम्परेचर तब कहेंगे जब एयर में मौजूद मॉइस्चर उस टेम्परेचर के रीडिंग को इफेक्ट न करे, टेम्परेचर के रीडिंग को इफेक्ट न करे, एयर में मौजूद मॉइस्चर उस टेम्परेचर के रीडिंग को इफेक्ट न करे, तो वैसे थर्मोमीटर के द्वारा लिया गया रीडिंग को क्या बोलेंगे, ड्राई बल्ब टेम्परेचर, मतलब ड्राई ही है, मॉइस्चर का टेम्परेचर, एयर के मॉइस्चर का टेम्परेचर इसमें कंसीडर नहीं करते हैं। इसको क्या किससे डिनोट करते हैं, इसको हम लोग टी डी से डिनोट करते हैं।
टी टेम्परेचर और D for dry bulb temperature. तो टी डी बोलिए या फिर टी डी बी बोलिए, dry bulb temperature, wet bulb temperature. अब इसमें अब कंसीडर नहीं था, माने एयर में मौजूद मॉइस्चर का टेम्परेचर को हम लोग इफेक्ट नहीं कर रहा था, इसमें इफेक्ट करवा दीजिए तो क्या हो जाएगा, वेट बल्ब टेम्परेचर। इसको हम लोग डब्ल्यू बी टी या फिर T W temperature of wet bulb या फिर टी डब्ल्यू बी से डिनोट करते हैं। तो जब थर्मोमीटर का बल्ब उसके चारों ओर वेट क्लॉथ लगा देते हैं, वेट क्लॉथ कपड़ा लगा देते हैं, भींगा हुआ कपड़ा लगा देते हैं और उसके द्वारा जो टेम्परेचर मेजर करते हैं तो जो भी रीडिंग मिलेगा वो क्या कहलाएगा, वेट बल्ब टेम्परेचर कहलाएगा। इस वाले फिगर में देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो टेम्प थर्मोमीटर है उसका बल्ब को हम लोग कॉटन क्लॉथ से सराउंडेड कर दिए और इससे हम लोग रीडिंग लिए तो हम लोग का ये रीडिंग मिला। और इससे जो रीडिंग जिसमें कोई भी वेट क्लॉथ नहीं लगाए हैं, इससे जो रीडिंग लिए ये हो गया ड्राई बल्ब टेम्परेचर, ये हो गया वेट बल्ब टेम्परेचर एयर का। तो यदि वेट है क्लॉथ, इसका बल्ब सराउंडिंग, इसका डेफिनेटली जो है इसका टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा, और चूंकि ये ड्राई है तो इसका टेम्परेचर हाई होगा। अब ये दोनों का डिफरेंस ही क्या कहलाता है, वेट बल्ब डिप्रेशन कहलाता है, वेट बल्ब डिप्रेशन कहलाता है। यानी ड्राई बल्ब टेम्परेचर और वेट बल्ब टेम्परेचर के अंतर को क्या बोलेंगे, वेट बल्ब डिप्रेशन कहेंगे। तो वेट, वेट बल्ब डिप्रेशन क्या है, तो यह एक डिफरेंस है किसके किसके बीच, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर का ज्यादा वैल्यू होगा, तो dry bulb temperature minus wet bulb temperature. तो देख सकते हैं इसमें, इस वाले डायग्राम में यदि वेट क्लोथ्स के द्वारा लिया गया टेम्परेचर है तो ये आपका यहाँ पर है, यहाँ तक लिया गया है, और ड्राई है, और ड्राई है तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर का द्वारा लिया गया रीडिंग यहाँ पर है, ठीक है। ये वेट बल्ब टेम्परेचर है, ये ड्राई बल्ब टेम्परेचर है। तो इसमें से इसको घटा देंगे तो हमारा पोर्शन कौन सा मिलेगा, ये मिलेगा, यानी वेट बल्ब डिप्रेशन मिलेगा। तो दोनों का अंतर यानी ड्राई बल्ब टेम्परेचर और वेट बल्ब टेम्परेचर के अंतर को क्या बोलते हैं, वेट बल्ब डिप्रेशन बोलते हैं। किस तरह से अनसेचुरेटेड एयर का हम लोग टेम्परेचर मेजर कर रहे हैं, तो अनसेचुरेटेड एयर का एक वेट बल्ब टेम्परेचर मेजर कर लिए और एक ड्राई बल्ब टेम्परेचर मेजर कर लिए।
तो इस तरह से दो, दोनों का डिफरेंस जो आएगा उसको हम लोग बोलेंगे wet bulb depression, wet bulb depression. Next जो इंपॉर्टेंट टर्म है वो है आपका dew point temperature. Dew point temperature, dew point temperature को हम लोग डिनोट करते हैं टी डी पी से, टी डी पी से, या फिर कैपिटल में डी पी टी से। ड्यू पॉइंट टेम्परेचर क्या होता है ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, तो इसको एक हम लोग ग्राफ से समझते हैं। एक ये, ये ग्राफ बनाए हैं जो एक टी है और ये है एस, इस डायरेक्शन में टी है और इस डायरेक्शन में एस, इधर टेम्परेचर है इधर इंट्रोपी है। तो कोई भी एयर को, एयर यानी ड्राई एयर को जब हम लोग कूलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या है, वाटर वेपर, वाटर वेपर का अपना प्रेशर होगा, तो वाटर वेपर के प्रेशर को हम लोग क्या डिनोट किए, पीवी से, ठीक है, वाटर वेपर को पीवी से। तब हम लोग इसको यदि कूलिंग करना स्टार्ट करते हैं तो कूलिंग वेपर को, वाटर वेपर को यदि कूलिंग कर रहे हैं तो कूलिंग करते करते हम लोग एक ऐसे पॉइंट पर आते हैं कि यहाँ से वह कंडेंसेशन होने लगता है, यानी वाटर वेपर किसमें बदलेगा, लिक्विड फॉर्म में बदलेगा। यानी जो वाटर वेपर गैसियस फॉर्म में था वह लिक्विड फॉर्म में बदलेगा। तो यही पॉइंट में है, तो इसी पॉइंट से स्टार्ट करेगा कंडेंसन, इसका कंडेंसेशन स्टार्ट करेगा। तो इस पॉइंट पर जो टेम्परेचर मिलेगा उसे हम लोग बोलेंगे ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ठीक है। तो ये आपका ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, यही टेम्परेचर क्या कहलाता है, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। और ये वाला जो आपका कर्व है ये सेचुरेशन कर्व है, मतलब इसके बाद जस्ट क्या हो जाएगा, लिक्विड में चेंज हो जाएगा। और इससे पहले क्या था, इस कर्व से पहले इधर का पोर्शन में क्या था, वो गैसियस फॉर्म में था। तो इस पॉइंट पर जो भी टेम्परेचर मिलेगा उसको हम लोग बोलेंगे ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। और यह ड्यू पॉइंट टेम्परेचर जो है ये किस पे है, सेचुरेशन कर्व पर है, तो ये सेचुरेशन टेम्परेचर के इक्वल है, ठीक है, सेचुरेशन टेम्परेचर पॉइंट के इक्वल है। और यहाँ पर क्या था, यहाँ पर यह जो वाटर वेपर इसमें जो था वह सुपर हीटेड था और उसको हम लोग कूलिंग कर रहे थे। तो यहाँ पर का जो टेम्परेचर है वह आपका टी सुपर हीटेड यानी ड्राई बल्ब टेम्परेचर था वो, और यह जो है सुपर हीटेड टेम्परेचर था इस पॉइंट पर। तो तो ये वाला जो पॉइंट है, यानी बी पॉइंट पर जो आपको टेम्परेचर मिलेगा, उस टेम्परेचर को हम लोग क्या बोलेंगे? ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। तो थर्मोमीटर के द्वारा रिकॉर्डेड वैसा टेम्परेचर, एयर का वैसा टेम्परेचर जब जब water vapour moisture present in it, जो मॉइस्चर होता है वह स्टार्ट करता है क्या? कंडेंस होना, कंडेंस होना। तो अब थर्मोमीटर के द्वारा रिकॉर्ड किया गया एयर का टेम्परेचर को ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कहते हैं। जब वाटर वेपर में मौजूद मॉइस्चर कंडेंस करना स्टार्ट करता है, तब जहाँ से स्टार्ट करता है तो थर्मोमीटर के द्वारा लिया गया उस पॉइंट पर का टेम्परेचर क्या कहलाता है? ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कहलाता है। ठीक है, अब जो है ये वाटर वेपर है तो उसका अपना प्रेशर होगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Partial pressure, partial pressure of water vapour, partial pressure of water vapour. तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू सेचुरेशन टेम्परेचर कहलाता है। ये जो है पीवी है, इसका कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या कहलाएगा? सेचुरेशन टेम्परेचर कहलाएगा। यदि हम लोग ड्यू पॉइंट टेम्परेचर का एक्सप्लेन करें तो यह दो टर्म है को जानना जरूरी है। एक अनसेचुरेटेड एयर, दूसरा सेचुरेटेड एयर। अनसेचुरेटेड और दूसरा सेचुरेटेड एयर। अनसेचुरेटेड का मतलब क्या हुआ कि एयर में वाटर वेपर है, एयर में वाटर वेपर है और moist air containing moisture in super heated state, और सुपर हीटेड स्टेट में भी मॉइस्चर क्या कंटेन कर रहा है? मॉइस्ट एयर कंटेन कर रहा है। मॉइस्ट एयर क्या कंटेन कर रहा है? मॉइस्चर कंटेन कर रहा है। सुपर हीटेड स्टेट में भी मॉइस्ट एयर मॉइस्चर कंटेन कर रहा है, तो वैसे एयर को क्या बोलेंगे? अनसेचुरेटेड एयर। अनसेचुरेटेड एयर मतलब इसमें मॉइस्चर है, मौजूद है, तो एयर क्या हो गया? अनसेचुरेटेड हो गया, तो अनसेचुरेटेड एयर कहेंगे। अब जो वाटर वेपर ड्राई कंडीशन में भी वाटर वेपर है, अब सेचुरेटेड एयर में ड्राई कंडीशन में भी क्या है? वाटर वेपर, ड्राई कंडीशन में वाटर वेपर मौजूद है, तो वैसे कंडीशन, ऐसे एयर को क्या कहेंगे? सेचुरेटेड एयर। ऐसे एयर को सेचुरेटेड एयर, यानी सुपर हीटेड स्टेट में मॉइस्ट एयर में मॉइस्चर कंटेंट है तो अनसेचुरेटेड हो गया एयर, और ड्राई कंडीशन में वाटर वेपर मौजूद है एयर में, एयर के ड्राई कंडीशन में वाटर वेपर मौजूद है तो कहेंगे क्या? सेचुरेटेड एयर। क्या कहेंगे? सेचुरेटेड एयर। अब जो है अनसेचुरेटेड एयर को का एक सैंपल लेते हैं जिसमें सुपर हीटेड वाटर वेपर है, सुपर हीटेड वाटर वेपर है। ये जो है अनसेचुरेटेड एयर का सैंपल लिए और उसमें सुपर हीटेड वाटर वेपर को हम लोग क्या करते हैं? कूल करते हैं। जो आप यहाँ देख रहे हैं ये वाला ग्राफ, यहाँ से हम लोग क्या कर रहे हैं? कूलिंग कर रहे हैं। यहाँ से हम लोग क्या कर रहे हैं? कूलिंग। तो अनसेचुरेटेड वाटर वेपर को हम लोग क्या कर रहे हैं? कूलिंग कर रहे हैं, कूलिंग कर रहे हैं। तो यह जो कूल करते हैं ये किस पर करते हैं? कांस्टेंट प्रेशर पर, कांस्टेंट प्रेशर पर। तो इसमें क्या होगा कि प्रत्येक कॉन्स्टिट्यूएंट मतलब वाटर वेपर में जो भी आपका वाटर है, वाटर का वेपर का अपना प्रेशर होगा, तो उसका प्रेशर क्या होता है? कांस्टेंट होता है। कब तक? जब तक कि सैचुरेटेड स्टेट पर ना पहुँच जाए। यानी यहाँ से जो लाइन है, ये लाइन, इस लाइन पर हर पॉइंट पर क्या है? प्रेशर क्या है? कांस्टेंट है। क्या है? प्रेशर कांस्टेंट है। तो बी पॉइंट तक, यानी बी पॉइंट तक वाटर वेपर का प्रेशर क्या होगा? कांस्टेंट होगा। कूलिंग किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, लेकिन इसका जो वाटर वेपर का प्रेशर होगा वो क्या होगा? कांस्टेंट होगा। कहाँ तक? बी पॉइंट तक। और इसके जस्ट बाद चूँकि यह यहाँ से कंडेंस होना स्टार्ट करेगा तो वहाँ पर उसका प्रेशर वेरी कर जाएगा, प्रेशर वेरी कर जाएगा पर saturated state as shown by point B. अब जो बी पॉइंट तक क्या था? वाटर वेपर का प्रेशर कांस्टेंट था। At this point the first drop of dew, यहाँ पर ओस निर्माण हो जाता है। इस पॉइंट पर, बी पॉइंट पर क्या है? वाटर का जो वेपर था वहाँ से एक फर्स्ट एक ड्रॉप यानी कंडेंस होके एक ड्रॉप वाटर का बन जाता है। तो इसी पॉइंट को, इसी पॉइंट को ड्यू विथ the form, इसी को पॉइंट को ड्यू फॉर्म होता है, इसलिए उस पॉइंट को क्या बोलते हैं? ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। इसको क्या बोलते हैं? ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। तो याद हो गया ये आपका ड्यू पॉइंट टेम्परेचर किस तरह से फॉर्म होता है। फर्दर कूलिंग, यदि उसके बाद यदि हम लोग कूलिंग करना स्टार्ट कर दें, उसके बाद सेचुरेशन पॉइंट बी तक, उसके बाद यदि हम लोग स्टार्ट करें तो वाटर वेपर बिल्कुल कंडेंसेशन स्टार्ट कर देता है।
कंडेंसेशन स्टार्ट कर देता है। तो अब यदि सैचुरेटेड एयर हो, यदि सेचुरेटेड एयर हो तो अनसेचुरेटेड एयर की बात की, यदि सेचुरेटेड एयर हो तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर या फिर वेट बल्ब टेम्परेचर और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ये तीनों क्या हो जाएगा, सेम होगा। लेकिन इस कंडीशन में हम लोग क्या ले रहे थे, अनसेचुरेटेड एयर को हम लोग कूलिंग कर रहे थे, ठीक है। तो यदि सेचुरेटेड एयर लेंगे तो क्या होगा, तीनों dry bulb temperature, wet bulb temperature और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर तीनों क्या होगा, सेम होगा। अब ड्यू पॉइंट डिप्रेशन क्या हो गया, ड्यू पॉइंट डिप्रेशन क्या हो गया, तो यहाँ पर ड्राई बल्ब टेम्परेचर और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर का जो डिफरेंस होगा वह क्या कहलाएगा, ड्यू पॉइंट डिप्रेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा, ड्यू पॉइंट डिप्रेशन कहलाएगा। यानी उसमें क्या था, ड्राई बल्ब टेम्परेचर और वेट बल्ब टेम्परेचर के अंतर को क्या बोलते थे, वेट बल्ब डिप्रेशन। लेकिन यहाँ पर क्या है, ड्यू पॉइंट डिप्रेशन किसको बोलेंगे, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर के डिफरेंस को क्या बोलेंगे, dew point depression, dew point depression. तो ये कंप्लीट टॉपिक हो गया आपका, कवर कर दिए हम लोग। हम लोग क्या क्या कवर किए फिर से देख लेते हैं एक बार। तो हम लोगों ने कवर किया PHCHROMETRY क्या है, ड्राई एयर क्या होता है, मॉइस्चर एयर क्या होता है, सेचुरेटेड एयर क्या होता है, डिग्री ऑफ सेचुरेशन क्या होता है, ह्यूमिडिटी कहिए या फिर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी या फिर ह्यूमिडिटी रेशियो, ये क्या होता है। फिर हम लोगों ने पढ़ा एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, फिर रिलेटिव ह्यूमिडिटी के बारे में जाना, फिर ड्राई बल्ब टेम्परेचर के बारे में जाना, वेट बल्ब टेम्परेचर के बारे में जाना, वेट बल्ब डिप्रेशन के बारे में जाना, फिर ड्यू पॉइंट टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसके बारे में जाना, फिर ड्यू पॉइंट डिप्रेशन के बारे में जाना। तो इतना टर्म आज हम लोग ये PART-1 के इस वीडियो में देखे हैं। नेक्स्ट जो होगा इसी से रिलेटेड नेक्स्ट टॉपिक पर, इसी चैप्टर पर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिर धीरे-धीरे इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट होने के बाद हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो S S C J E, J S S C J E, GATE, different competitive exam में पूछा हुआ रहता है, उसको हम लोग स्टडी करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much. हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ना चाहते हैं, इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं, तो MECHANICAL BEDIYA YouTube channel है, इसको जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।